नमस्कार साथियों, आज जो मैं सिद्धांत आपके लिए लेके आया हूं वो है Ebbinghaus का forgetting curve, विस्मृति वक्र। चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहां देख रहे हैं द forgetting curve, विस्मृति वक्र। तो विस्मृति कब होती है? जब हम विस्मृति किसे कहते हैं तो फॉरगेटिंग है एब्सेंस ऑफ रिकॉलिंग और retrieval, प्रत्यास्मरण यह या पुनः स्मरण का अभाव। तो जब भी व्यक्ति स्मृति में रखी गई चीजों को पुनः स्मृत नहीं कर पाता तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम विस्मृति कहते हैं। अब इस विस्मृति के लिए वक्र जो हमें दिया वो वक्र दिया Herman Ebbinghaus ने 1885 में। तो ये जो विस्मृति वक्र है, forgetting curve है, ये क्या है? ये Ebbinghaus का दिया हुआ है। Ebbinghaus ने nonsense syllables यानी कुछ ऐसे ही जो अमानक शब्द थे उनको दिया याद करने के लिए, और 20 मिनट से लेकर इकतीस, इकतीस दिन तक के उसने अलग-अलग टेस्ट उन्हीं चीजों को देखे और इससे उन्होंने इस वक्र का निर्माण किया। अब अगर हम इस वक्र को देखें तो इस वक्र में जो चीजें बताई गई हैं, यहां पे इस तरफ जो हमारे पास है वो है धारण की गई मात्रा। अगर हम इस तरफ देखें तो ये है धारण की गई, धारण की मात्रा जो कि प्रतिशत में दे रखी है और वो इस तरीके से बढ़ रही है धारण की मात्रा जो है। जबकि इधर हम देखें तो इधर सीखने के बाद का समय दिनों में दे रखा है, इलैप्स टाइम है, तो सीखने के बाद बीता समय। तो सीखने के बाद जो बीता हुआ समय है उसको यहां पर दिखाया गया, जो कि दो, चार, छह, आठ, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, इकतीस तक दिया गया। अब अगर हम देखें तो यहां लाइन दी गई है, यानी इस लाइन से अगर हम ऊपर चलें तो इस लाइन से ऊपर जो हमें दिया गया है वो दिया गया है विस्मरण की मात्रा, यानी कितना व्यक्ति भूल चुका है। ये जो है ये है विस्मरण की मात्रा। So amount of information forgotten. जबकि अगर हम इससे विपरीत ये देखें तो ये जो स्पेस आता है ये क्या आता है, ये है amount retained, amount of information retained, यानी धारण जो करी गई है सूचनाएं उनकी मात्रा, तो धारण की मात्रा। तो देखें यहां लगभग हम देख रहे हैं कि 20 मिनट में 60 प्रतिशत, 20 मिनट में लगभग 60 प्रतिशत चीजें भूल जाता है व्यक्ति। एक घंटे तक आते आते हम क्या देखेंगे, व्यक्ति को केवल 44 परसेंट के आसपास तक यहां पर दिख रहा है कि 44 परसेंट तक रहता है, यानी कितना भूल चुका होता है वो वो लगभग हम देखेंगे कि 66 परसेंट तक भूल चुका है। जबकि 9 घंटे तक वो लगभग 30 प्रतिशत तक याद रहता है उसको, अर्थात वो 70 प्रतिशत तक भूल चुका है। तो याद कितना रहा, 30 प्रतिशत, भूल कितना गया, 70 प्रतिशत 9 घंटे में। इसीलिए शुरुआती 9 घंटे बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं किसी भी लर्न की गई चीज को, किसी भी अधिगमित चीज को पुनः रिवीजन करने के लिए, पुनरावृत्ति करने के लिए। इसको हम देखें, अब राइट टू स्केल नहीं कर्व बनाया है हमने, जैसे पिछला कर्व था वो राइट टू स्केल था, यानी उसमें सही जो हमारे पास स्केल था, सही मापनी का प्रयोग किया गया था। इसमें हम मापनी को थोड़ा करके ज्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। यानी जो इमीडिएटली, यानी जैसे ही व्यक्ति ने याद किया तुरंत, तो तुरंत उसको 100 प्रतिशत याद रहेगा। जबकि वहीं पे जब उसके 20 मिनट बीत जाते हैं, तो 20 मिनट बीत जाते हैं तो उसको अट्ठावन फीसदी क्या देख रहे हैं हम, अट्ठावन फीसदी वो भूल जाता है हमारे पास, अट्ठावन फीसदी उसको याद रहता है, भूल कितना जाता है वो, वो लगभग बयालीस फीसदी भूल जाता है। फिर एक घंटे में उसका ग्राफ कितने पे आ जाता है, चवालीस परसेंट, यानी उसको कितना रहता है, चवालीस परसेंट। तो पीछे हमने रिटेंशन का जो कर्व देखा था तो कितना रह गया, केवल चवालीस परसेंट रह गया। नौ घंटे के बाद उसको छत्तीस परसेंट याद रह जाता है और लगभग चौसठ परसेंट वो भूल चुका होता है। एक दिन के बाद हम अगर देखें तो एक दिन के अंतराल के बाद उसको तैंतीस प्रतिशत याद रहता है और वो लगभग सड़सठ फीसदी भूल चुका होता है। दो दिन के बाद पेस्ट भूलने की थोड़ी कम हो जाती है, वो अट्ठाईस फीसदी याद रखता है, जबकि भूल कितना चुका होता है वो बहत्तर फीसदी, सेवेंटी टू परसेंट वो भूल चुका होता है। छह दिन के बाद उसको सिक्सटी फाइव परसेंट याद रहता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट याद रहता है और वो सेवेंटी फाइव परसेंट भूल चुका होता है। जबकि जो फिर हम देखेंगे कि हमारा एक लॉन्ग ड्यूरेशन कर्व है थर्टी वन डेज, इकतीस दिन के बाद उसको इक्कीस प्रतिशत याद रहता है, वो लगभग सेवेंटी नाइन परसेंट भूल चुका होता है। तो जो वो सेवेंटी नाइन परसेंट भूल चुका होता है, तो ये हमारा क्या रहता है, ये हमारा अब स्थायी स्मृति रहती है। यानी अगर मैंने आज कोई चीज अधिगमित करी, if I have learn something today, और मैं इसको इकतीस दिन तक थोड़ा भी रिवाइज नहीं करता हूं, तो इसके अंश मात्र मेरे मस्तिष्क में स्मृति में रहेंगे। There will be only fraction of it, part of it will be retained in my memory. और वो कितना रहेगा, वो इकतीस दिन के बाद केवल इक्कीस प्रतिशत रहेगा। यानी मुझे ये तो पता रहेगा कि मैंने ये पढ़ा, लेकिन उस पूरे कंटेंट के बहुत कम मेमोरी को मैं रिकॉल कर पाऊंगा। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये विस्मृति वक्र समझ में आया होगा कि कैसे हम चीजों को भूलते जाते हैं, यानी विस्मृति आती है हमारी, जो कि Ebbinghaus का दिया हुआ था। ये जो मेरा प्रयास है, ये कम समय में बहुत सारे कंसेप्ट्स को बिल्कुल सटीकता से समझने का प्रयास है। CDP Bytes, छोटी-छोटी बातें लेकिन बड़े-बड़े कंसेप्ट। जो लोग इस वीडियो को देख रहे थे उन सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं साथियों, नमस्कार।